नमस्कार दोस्तों, namastekyp यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि जिनके भी पास लेबर कार्ड है और लेबर कार्ड से वो अभी तक बेनिफिट्स नहीं लिए हैं तो उनको कैसे कैसे बेनिफिट्स मिलेगा। जैसे कि आप लेबर कार्ड बनवाए हुए हैं और आपके एक बच्चे का जन्म हो चुका है, उसका बेनिफिट्स ले लिए हैं चाहे नहीं लिए हैं, तो आप दूसरे बच्चे का जब जन्म हुआ है, चाहे वो लड़का है या लड़की, तो आप उसका बेनिफिट्स कैसे ले सकते हैं और दूसरे बच्चे के जन्म पे कितने बेनिफिट्स मिलता है, इसके बारे में आज की वीडियो में बताने वाले हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में, चलते हैं वीडियो की अगली कड़ी में और पूरे डिटेल्स में हम आपको बताते हैं कि दूसरे बच्चे के जन्म पर कितने रुपए की आपको लाभ मिलेगा। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम आ गए हैं लेबर कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे। इस वेबसाइट का लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको मिलेगा स्कीम एप्लीकेशन। इस स्कीम एप्लीकेशन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा जो इस प्रकार होगा। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, अप्लाई फॉर स्कीम और एक मिलेगा चेक स्कीम एप्लीकेशन स्टेटस। तो हमको यहाँ पे अप्लाई फॉर स्कीम पे क्लिक करना है। तो जैसे अप्लाई फॉर स्कीम पर क्लिक करेंगे तो फिर से नया पेज ओपन होगा जो इस प्रकार होगा। अब आपसे यहाँ पे एक पंजीकरण संख्या मांगता है, यानी जिनका लेबर कार्ड बना है तो उनका एक पंजीकरण संख्या होता है, उस पंजीकरण संख्या को यहाँ डाल करके शो पे क्लिक करना होता है। अगर आपके पास मालूम नहीं तो हम कैसे इसी वेबसाइट से पंजीकरण संख्या निकालेंगे, इसके लिए हम एक कदम पीछे चलेंगे, यानी इसको पेज को पीछे कर लेंगे। पेज को पीछे करते ही आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा इंटरफेस। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर लेबर का, इस रजिस्टर लेबर पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते ही फिर से एक नया पेज ओपन होगा जो इस प्रकार से होगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले बोलेगा जी आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करें, उसके बाद आप अर्बन से बिलोंग करते हैं या रूरल से, इसमें से दोनों कोई ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अगर शहर से होंगे तो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन सेलेक्ट करना होगा, अगर आप ग्रामीण से होंगे तो आपको अपना प्रखंड सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पंचायत सेलेक्ट करना होगा, अगर गांव से हैं तो, यानी ग्रामीण से है तो, अगर आप शहर से हैं तो आपको अपना वार्ड संख्या सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे। सर्च पे क्लिक करते हैं इस तरीक़ा से पूरा लिस्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, पूरा एड्रेस दिया रहता है और कौन सी काम करते हैं उसका नेचर ऑफ वर्कर का भी नाम दिया रहता है। वहाँ से कोई भी एक रजिस्ट्रेशन नंबर कॉपी करके फिर से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ अप्लाई फॉर स्कीम पे क्लिक करेंगे। अप्लाई फॉर स्कीम पे क्लिक करते हैं फिर से रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा, यहाँ पे उसको हम पेस्ट कर देंगे, यानी उस रजिस्ट्रेशन नंबर को लिख देंगे। लिखने के बाद यहाँ शो पे क्लिक करेंगे। शो पे क्लिक करते ही उस लेबर का पूरा डिटेल्स आ जाएगा, मतलब उस वर्कर का पूरा डिटेल्स आ जाएगा। यहाँ पे अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ सेलेक्ट स्कीम जो दिया है यानी योजना का चयन, इस पर सबसे पहले क्लिक करना होता है। उसके बाद आपको सेलेक्ट पे क्लिक करना होता है। उसके बाद आपको कैटेगरी श्रेणी पे क्लिक करना होता है, तब सबमिट करना होता है। उससे पहले हम क्या करेंगे, स्कीम सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से हो जाएगा। अब हम योजना का नाम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम ड्रैग करके नीचे की तरफ आएंगे और इस ऑप्शन में मैटरनिटी बेनिफिट्स देखेंगे, यानी मातृत्व बेनिफिट्स जो होता है, मातृत्व लाभ होता है, उसको देखेंगे और उस पर क्लिक करेंगे, क्योंकि हमको द्वितीय बच्चे जो जन्म लिया है, दूसरा जो बच्चा जन्म लिया है उसका बेनिफिट्स लेना है, उसका लाभ लेना है। तो इस मैटरनिटी बेनिफिट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने फिर से यह नया ऑप्शन ओपन होगा, नया पेज ओपन होगा और इसमें अब आपको यहाँ सेलेक्ट करना है कौन सा चाइल्ड, यानी सेकेंड चाइल्ड। तो हम सेकेंड सेकेंड चाइल्ड सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ कैटेगरी पूछता है तो उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से देख लेंगे। यहाँ से आप ड्रैग करके मिलाएंगे तो अभी जो सीज़न है चल रहा है 2024 वाला, तो 2024 वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। हालांकि अप्लाई करते वक्त यह ध्यान देने योग्य बात रहता है कि बच्चे का जन्म कब हुआ है, किस मंथ से किस मंथ के बीच में और किस ईयर में हुआ है, वैसे ऑप्शन सेलेक्ट करना होता है। तो मान लीजिए जे आपका बच्चा जो है एक दस दो हज़ार बाईस से एक तीन दो हज़ार तेईस तक जन्म लिया है, इस तरीके से अपना डेट देख करके सेलेक्ट कर लेंगे जो बच्चे का जन्म हुआ है किस के बीच में हुआ है। तो सेकेंड चाइल्ड का जो जन्म हुआ है मेरा जो 2024 वाला है, तो 2024 वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे तो आपको मिल जाएगा कि पैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपया एक बच्चे पर ये बेनिफिट्स आपको मिलेगा। यहाँ पे बता रहा है शिशु का जन्म प्रमाण पत्र या अस्पताल प्रसव का प्रमाण पत्र अपलोड करें। तो आप देखते हैं कि बच्चे जन्मने के 21 दिन के अंदर जन्म प्रमाण पत्र बनवाना होता है, तो अगर बनवा लिए हैं तो उसको अपलोड कर दीजिए, वरना एक प्रसव जो प्रमाण पत्र मिलता है उसको अपलोड करना होता है। उसके बाद पूछ रहा है सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत बच्चे का प्रथम टीका प्रमाण पत्र, तो अगर हॉस्पिटल में लगता है तो वहाँ पे एक प्रमाण पत्र मिलता है, नहीं तो आंगनबाड़ी के केंद्र में टीका लगता है बच्चे को तो वो एक प्रमाण पत्र वहाँ के डॉक्टर साहिबा देती है। तो इस तरीक़ा से दो ही प्रमाण पत्र अपलोड करना है, एक जन्म प्रमाण पत्र और एक टीका वाला प्रमाण पत्र। तो एक नंबर और तीन नंबर में जन्म प्रमाण पत्र और दो और चार नंबर में वो टीका वाला प्रमाण पत्र का पीडीएफ फाइल बना करके या जेपीजी फाइल बना करके अपलोड कर देना है। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। और कौन से फाइल में तो देख लीजिए ओनली जेपीजी, जेपीईजी और पीएनजी ई फाइल बनाना है और वो भी दो एमबी से आ, कम होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये सेकेंड वाला चाइल्ड पे जो है वो फ़ायदा मिलेगा आपको, एक बच्चे पे पैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का बेनिफिट्स मिलने वाला है। तो आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि सेकेंड चाइल्ड के जन्म पे कितने बेनिफिट्स मिलता है लेबर कार्ड के माध्यम से। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह के नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।